मैं आपको चम्मच की हेल्प से इसको निकाल के दिखा रही हूँ और लाइव देखो क्या गजब का ग्लो आया है। इतना गजब का ग्लो, और वो भी सिर्फ घर में रखी हुई दो चीज़ों के साथ में। कितने सारे रेखा सिंह आपके पार्लर के पैसे बचा देती है। आज आपको एक और नया चीज़ सीखने को मिलेगा, तो चलिए देखते हैं क्या मैजिकल इंग्रेडिएंट आज हम यूज़ करने वाले हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, सारे नु मेरी तरफों थी बहुत बहुत प्यार। क्या हाल चाल है? आशा करती हूँ आप लोग अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे हैं और साथ ही साथ मेरे इस वीडियो के ऊपर जितने लोगों ने कमेंट किया था वो लोग आज खुश होने वाले हैं, क्योंकि आपका वेट जो है वो ओवर हो गया और मैं लेके आ गई हूँ आपके लिए मेरी मैजिकल क्रीम, यानी कि आज की ये डीआईवाई जिसको कि मैं रोजाना रात को कर रही थी ताकि इसका जल्दी से जल्दी रिजल्ट मुझे मेरी स्किन के ऊपर दिखाई दे जाए। ये मैजिकल पाउडर आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें आपके चेहरे के जितने भी कालेपन से प्रॉब्लम है, यानी कि आपकी स्किन के ऊपर dark spots हैं, पैचेस है, अनइवन स्किन टोन है, और क्योंकि गर्मियों में स्किन बहुत ज्यादा काली पड़ती है तो स्किन के ऊपर कुछ ना कुछ हमें ऐसा जरूर लगाना चाहिए जिसमें हमें विटामिन सी मिले। तो लो जी, लेके आ गई रेखा सिंह आपके लिए विटामिन सी का एक खजाना करेंगे, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही डीआईवाई देखने के लिए, क्योंकि यहाँ पर इसी तरह की फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे हम अपने डीआईवाई बना सकते हैं, स्किन का केयर कर सकते हैं, मैं शेयर करती हूँ। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा ड्रिंक जिसको आपको रोजाना अपने लिए तैयार करना है। अगर आप मोटापे से परेशान हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन अंदर से हेल्दी हो, अगर आप चाहते हैं आपकी बॉडी के अंदर से जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो सारे के सारे फ्लश आउट हो जाएं एवरी डे, मैं आपको आज ही के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। छोटा सा कंप्लेन करूंगी इसके साथ ही, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली है तो कंप्लेन भी आप लोग जो होते हैं अपनी फैमिली से ही कर सकते हैं कि अभी तक 20% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बिलीव करिए, अनसब्सक्राइब करके आप वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, प्यार देते हैं, नो डाउट है, लेकिन आपको क्योंकि पता नहीं है जो 20% है उनको ये पता नहीं है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए। अब आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी किस रेमेडी ने आपकी स्किन के ऊपर सबसे ज्यादा रिजल्ट दिया। और नेक्स्ट रेमेडी और अच्छी बना के लाने के लिए एक बूस्टअप चाहिए होता है, उसके लिए आपको बेल आइकॉन को जरूर दबा के रखना चाहिए। अच्छी अच्छी रेमेडीज अगर रेखा सिंह की देखनी है तो बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ऐसी ही रेमेडीज देखने के लिए। हमारी आज की इस रेमेडी का जो स्टार इंग्रेडिएंट है वो है जी दही। अब दही में पाया जाता है लैक्टिक एसिड और दही हमारे कलर को बहुत अच्छे से फेयर करता है। दही आपके हर किसी के घर में रहता होगा। बस आपने करना क्या है कि जब भी आपने अपनी रेमेडी बनानी है उसके पहले आपने 2 घंटा पहले दही को निकाल के अपने फ्रिज में से बाहर रखना है, क्योंकि दही का जो लैक्टिक एसिड है वो तभी एक्टिव होता है, ज्यादा खट्टापन ज्यादा आता है जब वो थोड़ी देर के लिए फ्रिज से बाहर है, यानी कि गर्मी में रहे, तब ये बहुत ज्यादा खट्टा हो जाता है, तब आपने इस दही को यूज करना है। ठीक है, दही के साथ में हम बनाने वाले हैं दही एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कलर भी फेयर करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है और स्किन के कलर के साथ में हमारी जितनी भी एजिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है उसके ऊपर भी काम करता है। सबसे पहले हम दही ले लेते हैं। सबसे पहले हमने अपने फेस को cleanup करने के लिए दही लेना है, तो मैं करीब एक चम्मच दही इसमें ले लेती हूँ, जिससे हम अपने चेहरे का पहले cleanup तैयार करेंगे। ठीक है जी, उसके बाद में हम अपनी रेमेडी तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है जी एक चम्मच दही। इसमें हमने डालना है चुटकी भर हल्दी। हल्दी यानी कि कस्तूरी हल्दी, किचन की हल्दी की बात नहीं कर रही हूँ मैं, कस्तूरी हल्दी की बात कर रही हूँ। ये आपने इसमें डालनी ही डालनी है। और एक पाउडर एक ऐसा बताऊंगी जो आप तैयार कर लेंगे तो आपके बुढ़ापे के ऊपर भी आप अपनी छुटकारा पा सकते हैं, जो कि मैं लास्ट में आपको बताऊंगी। उस पाउडर को यूज करना थोड़ा सा ध्यान से करना होता है अगर चेहरे के ऊपर बुढ़ापे को आने से रोकना चाहते हैं और स्किन को फेयर करना चाहते हैं। ठीक है, ये हम डाल लेते हैं जी हमारे स्किन के कलर के लिए थोड़ी सी चुटकी भर इसमें हल्दी। ठीक है यार, तो सबसे पहले हमने अपने चेहरे का cleanup करना है। कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। पर अच्छे से आपने इसको अप्लाई करना है, बढ़िया से अप्लाई करना है। आपकी नाक के आसपास का जो एरिया होता है सबसे ज्यादा आपको व्हाइट हेड ब्लैक हेड यही बनते हुए दिखेंगे, तो आपको अच्छे से यहाँ पर लगाना है। पूरे फेस के ऊपर, लिप्स के ऊपर, आंखों के ऊपर भी आप इसको लगा सकते हैं। अगर आप काजल लगाते हैं तो आपकी जो काजल होता है वो हमारी आंखों के आसपास अक्सर रह जाता है, जो हमें लगता है कि क्लीन हो गया, साफ हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता है, अक्सर वहां पे काजल रह जाता है। ठीक है, अच्छे से क्लीन करेंगे, दो मिनट की बढ़िया वाली एक massage करेंगे। इसके बाद में आपने इसको एज इट इज छोड़ देना है, कम से कम पांच से सात मिनट छोड़ेंगे। ये आपकी स्किन के ऊपर ब्लीचिंग का भी काम कर रहा है अभी। ठीक है, इसको छोड़ेंगे अच्छे से, ये आपकी स्किन के ऊपर सेटल डाउन हो जाएगा। तब तक हम तैयार करेंगे हमारा आज का फेशियल। तो कितना बनाएंगे हम दही, एक चम्मच दही लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए अब तैयार करते हैं मेरा मैजिकल इंग्रेडिएंट जो कि है हमारा आज का ये पाउडर। ठीक है, ये पाउडर कैसे बनाएंगे, इसके लिए आपने आपके किचन में रखी हुई है मसूर दाल। आप जाके मम्मा से ले लो, या अगर आप खुद रेमेडी बना रहे हो तो खुद से, अगर आपके पास पुरानी वाली मसूर दाल भी रखी है, जैसे हम कई बार स्टोर कर लेते हैं और एक्स्ट्रा बच जाती है फिर हम उसको फेंक देते हैं, आप वो वाली मसूर दाल भी ले सकते हैं। दो से तीन चम्मच लेनी है और तवा के ऊपर आपने इसको रख के हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ज्यादा नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा रोस्ट करेंगे ताकि उसका जो मॉइस्चर है वो निकल जाए। ठीक है, उसके बाद में आप इसको ग्राइंडर में डालेंगे और पीस लेंगे। पीस के आप चाहें तो इसको छान सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से कि भी अगर आपकी बारीक पीस गई है तो इस तरीके से आप इसको स्टोर करके रख लीजिए। ये देखिए, ठीक है जी, तो हम ले लेते हैं कितना मसूर दाल का पाउडर, करीब करीब आधा चम्मच मैं इसमें मसूर दाल का पाउडर डाल रही हूँ। और ये जो रेमेडी है ये आप एक हफ्ते के लिए बना के स्टोर करके रख सकते हैं। ये आपकी एक हफ्ते तक आप इसको रोजाना अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। ठीक है, ये चीज अगर आप अपने रेमेडीज में यूज करते हैं रोजाना तो आपके चेहरे के बुढ़ापे को आने से रोकता है, स्किन को एक्सफोलिएट करता है, स्किन को इतना क्लीन कर देगा कि आपको पॉलिशिंग कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पालेगी। अब क्या है ये चीज, ये है जी मेरी मोस्ट फेवरेट खांड। ठीक है जी, खांड हम नॉर्थ में तो हम लोग इसको चीनी चावल में डाल के खाते हैं, देसी घी डाल देते हैं उसके साथ में खाते हैं, काफी लोग जानते होंगे। कौन कौन जानता है खांड को, प्लीज कमेंट करके बताना। अगर आप नॉर्थ से हैं तो आपको पता होगा खांड क्या करती है। और देखिए हमने ले लिया आधा चम्मच खांड। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, अगर मैंने इसमें मसूर दाल का पाउडर नहीं डाला होता तो दही के साथ में खांड डाल के मजा ही कुछ और है। खाना खाने के बाद में अगर आपको कुछ मीठा खाना है तो आप इन दोनों चीजों को मिक्स करके खा सकते हैं। मसूर दाल हटा लेना बीच में से, उसको नहीं खा सकते। इतनी भयानक मैजिक की चीज जो आपके चेहरे के ऊपर बुढ़ापे को आने से हमेशा के लिए रोक देगी। क्या ये है मेरा द मोस्ट फेवरेट और सबसे ज्यादा काम करने वाला क्लोव ऑयल। क्लोव ऑयल यानी कि लौंग का तेल, लवंग का जिसको तेल बोला जाता है। तीन वर्ड में तीन नाम मैंने बता दिए हैं, और कोई नाम अगर जानता है तो प्लीज बता देना क्लोव को ऑयल क्या कहते हैं। ये आपके चेहरे के ऊपर बुढ़ापे को आने से रोकता है, ठीक है। आपकी स्किन की जो इलास्टिसिटी होती है उसके ऊपर बहुत बढ़िया से काम करता है। तो कितना डालना है क्लोव ऑयल हमने, एक दो तीन चार, चार ड्रॉप डालेंगे। एक हफ्ते का हमारा क्रीम बन रहा है, चार ड्रॉप डालेंगे आप इसमें, यानी कि आप कम से कम चार बार इसको करेंगे, एक ड्रॉप काफी रहेगा आपकी स्किन के लिए। बहुत लोग बोलेंगे कि हमारे पास अभी क्लोव ऑयल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसकी जगह पे विटामिन ई का कैप्सूल डाल दीजिएगा अभी राइट now, अभी अगर आप कर रहे हैं तो, नहीं है तो। लेकिन आप ध्यान रखिए कि क्लोव ऑयल खरीद कर रखो, स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, मैजिक की तरह काम करता है, ठीक है। ये हमने डाल दिया, ये अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चुटकी भर हल्दी डाल के, कस्तूरी हल्दी है ये, वाइल्ड turmeric है, ऑनलाइन बहुत आसानी से मिलती है। किचन की हल्दी इसलिए नहीं डलती है क्योंकि किचन की हल्दी हम लोग बाहर से अगर परचेज करें तो उसमें आपको कहीं ना, इन सब चीजों के बाद में लास्ट में आपने जब अपने चेहरे के ऊपर इसको अप्लाई करना है तब आपने इसमें डालना है आपका मैजिकल प्रोडक्ट यानी कि fitkari. Fitkari का यूज एक बार आप अपने चेहरे के ऊपर कर लेते हो तो आप इसके फैन हो जाओगे। ये आप अपनी हर रेमेडी में यूज करने लगोगे। fitkari लगाने के बाद में आपको कहीं पार्लर जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको अपनी स्किन इतनी ज्यादा इतनी ज्यादा चेंज दिखाई देगी, सडनली आपको लगेगा आपका कलर फेयर हो गया, सडनली आपको दिखेगा जितने भी डेपोजिशन थी वो सारी डिसअपेयर होगी, जितने भी dark spots थे पैचेस थे डिसअपेयर हो गए, एजिंग लाइन फाइन लाइन्स आपको दिखेगा धीरे धीरे रिड्यूस हो रही है। अब fitkari को यूज कैसे करना है, इसको आपने हल्का सा तोड़ लेना है। देखिए टू रुपीज का ही टुकड़ा आता है, ठीक है। इसको आप हल्का सा कट कर लेंगे, तोड़ लेंगे कपड़े की हेल्प से, उसके बाद इसको आपने ग्राइंड करना है और फिर आपने इसको पाउडर फॉर्म में बना के रख लेना है। ये देखिए इस तरीके से आपको ये पाउडर फॉर्म में बना हुआ मिलेगा। तो ये पाउडर सबसे लास्ट में जब आपने अपनी रेमेडी को लगाना है तब आपने इस पाउडर को इसमें एड ऑन करना है। ये देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ वो मैजिकल ड्रिंक जो कि मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। क्या है वो? वो है जी सिर्फ सिंपल सा ये पानी जो आपने रोजाना पीना है। अब इस सिंपल से पानी में आपको ये जो चीज दिख रही है तैरती हुई, ये है जी जीरा यानी कि cumin seeds. इसको आपने रात को अपने लिए बना के रखना है पानी को। ये सिंपल पानी आपकी बॉडी में से सारे टॉक्सिन्स को हटाता है।
आपकी स्किन के ऊपर एक नेचुरल ग्लो लाता है, मोटापे को दूर करता है, टॉक्सिन्स को रिमूव करता है। तो इस पानी को बनाना कैसे ये देख लेते हैं। आपने लेना है एक चम्मच जीरा, घर में जो रखा हुआ जीरा आप रेगुलर यूज करते हैं वही लेना है, लेकिन डायरेक्टली उसको पानी में नहीं डालना है। पहले आपने उसको एक से दो बार पानी में धोना है। पीने वाले पानी में आप पहले इसको धो लीजिए, फिर उसको छान लीजिए, उसके बाद में आपने इस जीरे को यूज करना है। अब इसके पीछे रीजन क्या था इसको धोने का, कि हम लोग अक्सर जीरा बाहर से लाते हैं तो कई बार खुला वाला जीरा ले आते हैं, बहुत लोग लेके आते होंगे, I am sure काफी लोग लेके आते हैं, तो उसमें ना मिट्टी, धूल मिट्टी वगैरह भी रहती है, उसमें गंदगी भी रहती है, तो इसीलिए आपने जीरे को अच्छे से धो लेना है। फिर उसके बाद में आपने एक गिलास में उसको डाल के रात भर के लिए इसको छोड़ देना है। उसके बाद में इस तरह का ये कलर आपको बनता हुआ दिख जाएगा, येलो सा कलर आ जाएगा, इवन और डार्क हो जाएगा आपका ये कलर। ये भी है जीरे जीरे के ऊपर डिपेंड करता है। इस पानी को आपने रोजाना पीना है मॉर्निंग में जूठे मुंह, खाली पेट जब होता है ना, जैसे हम लोग पहला ड्रिंक जो पीते हैं, मैंने अक्सर आप लोग के साथ में शेयर किया है मेरा एप्पल साइडर वाटर वाला ड्रिंक, मैंने आपके साथ में हल्दी नमक का भी ड्रिंक शेयर किया है, नींबू का हनी का भी यूज किया है। इसके साथ ही ये भी एक ड्रिंक है जो आपके मोटापे को आने से रोकता है, तो इसको आप पी सकते हैं, बहुत हेल्दी होता है। आप चाहें तो इसके जीरे को चबा चबा के खा भी सकते हैं अगर आपको कंफर्टेबल है, नहीं तो वैसे तो सारी प्रॉपर्टी आपको इस पानी में ही मिल जाती है। चलिए जी, अब लगा लेते हैं हमारी आज की क्रीम को। अच्छे से आपने इसको मिक्स करना है और इसको अप्लाई करना है अपने उसी cleanup वाले फेस के ऊपर, ठीक है। अच्छे से लगाएंगे, दो से तीन मिनट इसको सेटल डाउन होने के लिए छोड़ देंगे और फिर हम इसको massage करना शुरू करेंगे। इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि जितनी भी हमने क्रीम अपने चेहरे के ऊपर लगाई है ये सारी की सारी हमारे स्किन के ऊपर अब चिपक गई है। इसके बाद जब हम इसको रब कर रहे हैं, गोल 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 सर्कल करके घुमा रहे हैं, तो ये हमारे चेहरे के ऊपर जमी हुई उस डेड स्किन को हटा रही है। चेहरे के ऊपर चाहे आपके डेड स्किन है, चाहे आपके व्हाइट हेड ब्लैक हेड है, चाहे आपकी स्किन के ऊपर डीप गंदगी बैठी हुई है, यानी कि डेपोजिशन बहुत ज्यादा हो गई, सारी की सारी आपको इसके साथ में निकलती हुई दिखाई देगी। चार से पांच मिनट की बढ़िया वाली massage दे दो। पांच से छह मिनट की massage के बाद में आपने इसको सिंपल साफ कर देना है। बिल्कुल भी आपको यहाँ पर साबुन नहीं लगाना है, फेस वॉश नहीं लगाना है, इसको एज it is आपने क्लीन कर देना है, सिंपली ऐसे क्लीन करना है और जाके पानी के साथ में आपने वॉश कर लेना है। साबुन मत लगाना, फेस वॉश मत लगाना, इसको ऐसे ही छोड़ देना कम से कम दो घंटे के लिए। उसके बाद में आप चाहो तो अपने चेहरे के ऊपर कुछ भी लगा सको, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी राइट now आपने अपने चेहरे पर कुछ नहीं लगाना है। इतना अच्छा चेहरा ग्लो कर रहा है, क्या जरूरत है साबुन वाबुन की। दो घंटे तक सेटल डाउन होने दो इसको। इसके बाद में आपको अपने चेहरे के ऊपर एक अलग ही ग्लो दिखाई देगा। होप करूंगी आपको आज की रेमेडी भी पसंद आई होगी। जिसने जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो, शेयर जरूर करना अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में, क्योंकि वीडियो को शेयर करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। वीडियो को आप शेयर करते हैं, लोगों के पास नॉलेज जाती है और वो लोग भी चाहते हैं कि बिना पैसा खर्च किए अपनी स्किन का केयर करना, तो वो लोग भी वीडियो को देखेंगे, पसंद करेंगे, कमेंट करेंगे। कमेंट करके बताना जरूर कैसा लगा आपको आज का मेरा ये रेमेडी। बेल आइकॉन जरूर दबा दीजिएगा फ्यूचर वीडियोस देखने के लिए। नेक्स्ट रेमेडी जो आपको दिख रही है ना, इनमें से आपको अपनी स्किन का कुछ ना कुछ सोल्यूशन तो डेफिनेटली दिखने वाला है।